पोर्तुलाका का पौधा हो या पर्सलिन का फ्रेंड्स, अगर बहुत ज़्यादा पौधे बनाने हैं तो बहुत आसान होता है कि ये एक हफ्ते में जड़ें बना लेता है और एक हफ्ते बाद इसमें growth शुरू हो जाता है और बहुत जल्दी ये बहुत सारा पौधा बन जाता है एक दो पौधे से। तो इसका अभी गर्मी से पूरा बरसात तक, पूरी गर्मी पूरी बरसात तक इसमें flowers आते रहते हैं और बहुत अच्छे बहुत सारे flowers आते हैं इसमें। तो इसको जो है अगर बहुत ज़्यादा पौधा बनाना है तो अभी भी समय है अप्रैल तक, ये मार्च फरवरी से लेकर अप्रैल तक हम इसका, इसको लगा सकते हैं। फिर भी हमें समय मिलेगा इसमें flowers पाने का बहुत सारा, क्योंकि बरसात तक ये growth बना रहता है। ठंडियों में भले डोरमेंसी में चला जाता है ये, बस ठंडियों में ही केवल इसमें flowers नहीं आते हैं और ये growth रोक देता है अपना। और देखिए हमारे पास बहुत सारा पौधा था पर हम थोड़ा सा रख दिए थे ये कि इससे हम बहुत सारे पौधे बना लेंगे। और देखिए कुछ दिन पहले हमने इसको ये रिपोर्टिंग की थी और बहुत सारे जगह इसको लगा दिया क्योंकि हमें बहुत सारा flowers चाहिए बहुत, और इसके लिए बहुत गमल, बड़े गमले की भी ज़रूरत नहीं होती है। इस वजह से इसको जितने में चाहें उतने में इतने छोटे-छोटे टुकड़े आप कर लीजिए और करके और नीचे की दो चार पत्तियां निकाल दीजिए और उसके बाद आप लगाइए। देखिए ये हमें लग रहा है कि 10-12 दिन हुए लगाए हुए पौधे के हमारे, और छोटे-छोटे टुकड़े लगाए थे और कितने बड़े-बड़े देखिए इसमें अब flowers आने वाले हैं। अब इससे भी ज़्यादा चाहिए तो या तो इंतज़ार करिए थोड़ा, तो इसी में से बहुत सारे पौधे बन जाएंगे, और नहीं तो इसमें से ही ये बहुत बड़े-बड़े हो गए हैं तो इसमें से ही आप तोड़कर लगा देंगे। जिसमें कलियां निकल आई हैं वो भी आप लगा देंगे तब वो ये वहाँ से सूखेगा नहीं या कलियां बेकार नहीं आएंगी, फूल उसमें आएगा ही आएगा और लग भी जाएगा। इस तरीके से आप इसी में से अगर घना बनाना चाहते हैं, अगर फरवरी से मार्च तक कर लिए हैं ये रिपोर्टिंग इसकी तो कोई तब तो बहुत अच्छी बात है, अब तक growth बन गया होगा, flowers आ रहे होंगे, पर हम नहीं कर पाए थे। और अगर जो लोग नहीं कर पाए हैं फ्रेंड्स तो परेशान होने की बात नहीं है, अभी भी आप इस तरीके से, क्योंकि एक हफ्ते में इसमें जड़ें आने लगती हैं। और देखिए हमारा एक हफ्ते 10 दिन हुए करीब, और इतने दिन में कितना अच्छा इन सब में growth आ गया है। हम छोटे-छोटे पन्नी के grow bag में या नर्सरी के गमले छोटे पड़े हुए हैं उन्हीं में हमने लगा दिया है, किसी डिब्बे में छोटे से लगा दिया है।
और इसमें जो है अब ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी चाहिए, इसका ध्यान देना चाहिए। अभी तक तो हमने इसको छाँव में रखा था, नहीं रखे थे धूप में। अब दो दिन से धूप में रखे हैं इसमें। अब इसमें धूप पूरे दिन की जितना धूप ज़्यादा लगता है फ्रेंड्स, उतना ज़्यादा ये growth भी करता है और इसमें flowers भी आते हैं। देखिए ये जो है हमने जगह है स्टील का, उसी में लगा दिया है। इसको लगाने के लिए अभी देखिए गर्मी है तो इसमें थोड़ा सा बस ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि जल्दी growth हो इसका ध्यान देना पड़ेगा। ज़्यादा वैसे ये care नहीं माँगता है, ज़्यादा इसमें khad fertilizer की ज़रूरत नहीं होती है और ज़्यादा care नहीं माँगता है। पानी भी ज़्यादा इसमें नहीं देना होता है। पानी ज़्यादा दे देंगे अगर फ्रेंड्स तो ये इसकी जड़ें सड़ जाती हैं, ख़राब हो जाता है। जब मिट्टी एकदम सूख जाती है तभी इसमें पानी देना चाहिए। और इस तरीके से बहुत इजीली ये लग जाता है, सूखता नहीं है और बस हरे रहता है और इसमें growth होने लगते हैं, जड़ें लग जाती हैं इसमें। तो इस तरीके से हमने लगाया था करीब दस दिन पहले और अभी आपने देखा कितना उसमें growth हो, होने लगा है। और ये हमें लग रहा है दस पंद्रह दिन में काफ़ी flowers उसमें आने लगेंगे। और लगाते वक्त तो ये पानी हम दे रहे हैं फ्रेंड्स, बाद में हम नहीं देंगे ज़्यादा पानी इसमें। और ये बस छाँव में दो चार दिन चार दिन करीब रख दीजिए इसको लगाकर किसी भी छोटे डिब्बे में, क्योंकि अब इतने दिन में बरसात तक इसमें काफ़ी growth हो जाएगा। फिर हम आपसे अगर मौका मिलेगा तो शेयर ज़रूर करेंगे फ्रेंड्स कि कैसे इतने में इतने पौधे में काफ़ी सारे पौधे भी बन जाते हैं और बहुत सारे flowers आते हैं। तो इस वजह से अगर आपने नहीं ये किया है तो अभी भी आप लोग कर सकते हैं या बहुत सारे पौधे लगा सकते हैं छोटे-छोटे grow bag में, छोटे-छोटे डिब्बे में भी। आप देखेंगे कि इसमें लगाया था हमने और काफ़ी सारे हमने वही किचन वेस्ट से खाद बनाते हैं या गमले में डाल दिया था हमने, इसके पुराने ब्रांच सब हो गए थे तो, और थोड़ा-थोड़ा सा रख लिया था कि हम बाद में लगाएंगे इसको और जगह पर थोड़ा लेट हो गए हम लगाने में ये, और फिर भी अभी अप्रैल तक लगा सकते हैं इसको और ये growth बहुत जल्दी बना लेगा। देखिए इसमें से हम बहुत सारे जगह लगा दिया है, इतने छोटे डिब्बे में भी इस तरीके के growth ये करता है फ्रेंड्स। बस थोड़ा सा ध्यान रखिए, अभी गर्मी है तो बहुत छोटा डिब्बा है तो ज़्यादा मिट्टी नहीं आता है, तो इस वजह से नमी थोड़ा बना रहे क्योंकि दिन भर धूप में रहता है ये, तो इस वजह से हम नारियल के छिलके नीचे डाल देते हैं कि हम पानी दें या न दें इसमें नमी न सूखे। अब पानी ज़्यादा इसमें नहीं चाहिए, पर ये भी नहीं है कि अब पूरा गर्मी में सूख जाता है तो फिर जब इसको थोड़ा नमी नहीं मिलेगी तो इसमें flowers growth कैसे आएँगे। तो इस वजह से थोड़ा इसमें आप गोबर का खाद मिला दीजिए मिट्टी में और फिर नीचे हो सके तो पेपर हो तो पेपर डाल दीजिए या लकड़ी के महीन टुकड़े हों तो वो डाल सकते हैं। या तो आप मूंगफली के छिलके हैं, चाहे कोई पत्ती है या नारियल के छिलके हैं या गत्ता है भिगोकर आप डाल सकते हैं कि जिससे इसमें आप पानी दें ना दें तो भी नीचे नमी बना रहे गर्मी में और बहुत सारे flowers में।